हेलो फ्रेंड, कैसे हैं? मेरे youtube चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो पर मैं आपको दिखाने वाले हूँ सैमसंग गैलेक्सी M30 handset का पावर बटन अगर काम ना करे तो पावर की एफपीसीबी चेंज करने के बाद भी वो काम नहीं कर रहा है तो आपको कहाँ से कहाँ जंपर करना है। सुबह ही मेरे पास एक कमेंट आया है कि उसका हैंडसेट लिक्विड डैमेज है और वो उन्होंने पावर की चेंज पावर की चेंज किया लेकिन उसके बाद भी स्विच काम नहीं कर रहा है। तो फिलहाल <clears throat> उसी के बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे और स्टेप बाय स्टेप दो जंपर आपको करना है। वो दो जंपर करने के बाद आपका हैंडसेट हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले तो आपको ये एफपीसीबी चेंज करने का, अगर एफपीसीबी आपके पास नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। एफपीसीबी के ऊपर जो स्विच लगा हुआ है सिर्फ इस स्विच को निकाल दीजिए। अगर कोई भी दूसरा एफपीसीबी है तो उससे ये स्विच निकाल के लगा दीजिए। लगाने के बाद स्विच से जो ट्रिक्स आ रहा है आपको मिल जाएगा। ये जो एफपीसीबी जो कनेक्टर है, कनेक्टर का जो बाहर की तरफ है, इस तरफ का जो दो लेग्स है, टू लेग्स सब देखते हैं, दो या दो चार लेग्स आएगा और ये चारों दो तरफ ग्राउंड आएगा। तो ये बाहर की तरफ जो दो लेग्स है ये आपका पावर ऑन ऑफ स्विच के लिए काम करता है और एक आपका वॉल्यूम के लिए। तो आपने इस कैपेसिटी को चेंज कर दिया, उसके बाद भी आपका हैंडसेट का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ तो आपको उसके बाद जो है, सॉरी, जो दो लेग्स आप देख रहे हैं, नीचे की तरफ एक और ऊपर की तरफ एक, तो आपको सिंपल सी जंपर करना है। इस नीचे की तरफ जो लेग्स है ये वाला नहीं, इसका बीच में जो दो लेग्स है छोटा छोटा, नीचे की तरफ जो लेग्स है उसको लेकर आपको जंपर करना है। यहाँ पर एक कैपेसिटर और एक रजिस्टर लगा हुआ है, देखिए सीधे तरह एक कैपेसिटर और एक रजिस्टर इस तरफ लगा हुआ है। इस रजिस्टर के इस तरफ आपको जंपर करना है। आपको मैंने बताया कि इसके नीचे तरफ जो लेग्स है इसको लेकर आपको इसके ऊपर जंपर करना है। और उससे पहले आपको देख लेना है कि जो दो लेग्स है कौन सा लेग्स पर काम नहीं कर रहा है, वोल्टेज नहीं आ रहा है। तो ये एक लेग तो आपने यहाँ पर जंपर कर दिया, दूसरे लेग जो ऊपर का तरफ लेग्स है उसको लेकर आपको जंपर करना है। इसको अच्छे से दिख नहीं रहा है, देखिए यहाँ पर एक रजिस्टर है, मैं थोड़ा सा लाइट के पास लेकर दिखा रहा हूँ। ये जो रजिस्टर आप दिख रहा है यहाँ पर एक रजिस्टर है। ये जो शोल्डर है, शोल्डर के नीचे एक ही रजिस्टर लगा हुआ है। रजिस्टर के इस तरफ आपको जंपर करना है, ऊपर का जो लेग है उसको लेकर इसके ऊपर जंपर करना है। पावर की का दोनों जंपर एक इसके ऊपर करना है और एक रजिस्टर के ऊपर, उसके बाद आपका पावर में चले जाएगा। तो अगर इससे हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा, पावर की का इशू है, अगर उसके बाद भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिए, मैं उसका भी वीडियो अपलोड करके आपको दिखाऊंगा। तो ज़्यादातर हंड्रेड परसेंट इससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और अगर कोई भी हैंडसेट में आपका कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज़ वो भी मुझे कमेंट करके दीजिए, जल्द से जल्द उसका भी सोल्यूशन करके आपको मैं वीडियो बना के दिखाऊंगा। ये वीडियो पहले से ख़त्म तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अच्छा लगा तो शेयर कीजिए एंड कमेंट करना मत भूलिए। धन्यवाद।